नमस्काय दर्शको, स्वागत है आपका हमारे को और खास वीडियो में को एक बहतर इनसान बनाने और बहतर जीवन की रह में अग्रिसर करते हैं मृत्यू के पस्चाद घर में गुरूर पुरान का पार्ट होता है इसलिए सामने तोर पर यही माना जाता है कि धार्मी ग्रंथ के अंतरगत रुत्यू के पस्चाद आत्मा के मार्ग और उसके गमन की बात को बताया गया है लेकिन बहुत ही कम लोग यह जानते हैं कि गुरूर पुरान के अंतरगत सामाने रूप से की जाने वाली पाँच ऐसी गल्तियों का उलेख मिलता है जो इनसान को कंगाल बना सकती है गंदे और जूटे बर्तनों को ऐसी छोड़ दिया जाता है उनसे शनी देव अतियंत क्रोधित हो जाते हैं ऐसे परिवारों में देवी लक्ष्मी का आगमन नहीं होता घर में दरीदता का वास होता है इसलिए धार्मिक शास्त्रों के अनुसार सोने से पहले घर की रसोई को पूरी तरह से साफ रखना चाहिए गंदे कपड़े पहनने वाले लोगों पर देवी लक्ष्मी का क्रोध अवश्य बरसता है इसलिए जो लोग नियमित रूप से स्नान नहीं करते अपने और अपने आसपास स्वच्टा का ध्यान नहीं रखते उन्हें अपनी आदत जल से जल बदल लेनी चाहिए क्योंकि आदत उन्हें कंगाली की रहा पर ले जा सकती है देर तक सोने वाले लोग विश्नु पुरान के अंतरगत इस बात का उलेख है जो लोग देर तक सोते हैं जो आलसी प्रवत्ती के होते हैं उन पर देवी लक्ष्मी की कृपा नहीं बरस्ती ये लोग जीवन में कभी उन्नती नहीं करते कितनी भी मेंद क्यों ना कर लेए ऐसे इनके पास कभी द्धन नहीं ठैर था दूसरों के धन संपत्ती हड़पने वाले व्यक्ती को कभी जीवन में खुषी नहीं मिलती इसके अलावा जो लोग दूसरी इस्तियों का शोशन करते हैं ऐसा हाय और निर्धन विक्ति का ऐसम्मान करते हैं उन्हें कभी शांती नहीं मिलती ऐसे लोगों से खुशिया दूर रहती हैं और देवी लक्षमी का घर में प्रवेश भी नहीं होता दूसरों को एसम्मानित करने वाले लोग गुरूर पुरान के अंतरगत इस बात का उलेख मिलता है कि जो लोग पीट पूइछे दूसरों की बुराई करते हैं और उनका एसम्मान करते हैं बिना वज़ा क्रोध और रहंकार की भावना रखते हैं वो हमेशा परेशान रहते है इनके भीतर संतोश और शांती का भाव समाप्त हो जाता है तो दर्शु को ये थी वो पांच गलतियां जो अकसर हम अपने मानव जीवन में करते हैं अगर आप इनमें से कोई गलती कर रहे थे तो उसे फोरण बदल दे ऐसी धार्मिक कहानियों कताओ और जोतिश से जुड़े हर अपडेट के लिए अभी सब्सक्राइब करें वैदिक टीवी